हेलो दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आपका क्लास 21 विट GST Tally के अंदर में आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं अलग-अलग ओर्डर के बारे में जो मैंने आपको लास्टेम सिखा था लास्टेम हम लोग की क्लास के अंदर में हो गया था ओर्डर प्रोसेसिंग ठीक है किस तरह से हम लोगों को ओर्डर प्रोसेस करना है चालान बनाना है इस तार चीज़ यह मारे क्लियर हो गई थी तो जिन भी स्टूदेंट्स ने उन वीडियो को उन प्रासिस को कम्प्लीट तो पहले मैं आपको स्टेप्स याद दिला देता हूं कि कैसे कैसे होते हैं सबसे पहले तो हमने एकप्डावन हैं अकाउटिंग फीचर्ट में जाने के बाद इहां पर जो तो हमारे पर F2 करना है यहां पर option देखो यहां पर options कि दिख जाएंगे आपको यहां पर यह कुछ functions होते हैं ठीक है इन्हें आप जहां से समझ लें पहला function दिखी यहां पर F1 accounts का है ठीक है इसमें accounting feature खुल के आता है यह accounting feature होता है F1 फिर आता है F2 इसे बोलते है inventory inventory में जैसे आप F2 दवाएंगे तो यह go down से related, inventory से related, mall से related, दुस्तारी शी जा जाजाएंगे ठीक है दो चीजों में पहले अंतर समझे एक है accounts दूसरा है inventory accounts में हम क्या करते हैं हम लोग lane-dane करते हैं ठीक है किस party से कितना लेना है कितना नहीं लेना है यह सब accounts का का काम होता है inventory के हंदर में हम अपना stock maintain करते हैं हम अपना माल maintain करते हैं basically कच्छा माल क्या है, तयार माल क्या है, कितने quantity में माल हमारे पास पड़ा हुआ है, हमने किस date को किस घर से माल खरीदा था, घर का मतलब होता है जैसे आप किस party से माल खरीदते हैं ठीक है इसा है कि यह बिजनस का एक रूल होता है कि आप कहां से माल खरीदते हैं यह आप उनको नहीं बताएंगे जो आपके customers हैं, समझ रहे हैं आप नहीं तो फिर वो आपसे माल खरीद के फिर वो उस ही से माल खरीदेंगे और आपका बिजनस ठप हो जाएगा तो यह बहुत सिम्पल सा फंडा होता है तो हम यहाँ पे जिस party को हम लोग घर भी बोलते हैं, score language होती है कि हम घर भी बोलते हैं तो हम बोलते है कि सकी खर का माल है तोग इस का मतलब होता है किस party का माल है, या किस जगह से आया है यह आपका inventory feature होता है उसके बाद जितनी भी taxation वगरा की सारी बाते होती है वो state tree feature के अंदर में आता है state tree ठीक है TSS और advance का मैं आपको बाद में समझाओ तो पहले आज हम दो चीज़े समझे से हमने क्या किया हमने back जाता हूँ मैं एक दम मैंने क्या किया मैंने direct यहां से f11 दबाया और f11 दबाने के बाद मैंने यहां पर f2 दबा दिया तो हमारे पास जो option enable होगा वो होगा inventory features का ठीक है अब inventory features में आपको यहां आना है और यहां पर purchase order और sales order processing को on करना है यह दो option मैंने आपको सिखा चुका हूँ videos के अंदर में यहीं classes के अंदर में ठीक है मैं video ना बोलके classes बोल रहा हूँ ठीक है और आप लोग भी कोशिश कीजिए कि classes ही बोलें क्योंकि आपकी video classes है ठीक है इसके बाद आज हम तीस्तरा option भी enable कर रहे हैं इस option को नाम है enable job order processing इसके अंदर में क्या खास है इसमें हम multiple go down को access दे सकते हैं ठीक है तो यह सीखते हैं यह कैसे होता है हम go down बनाना सीखेंगे आज at least तो control A करके मैं इसको accept करा रहेता हूँ बाकी चीजों को ठीक है अगर जिन लोग को आल्रेडी पता है कि go down कैसे बनाते हैं वो भी इसको देखें skip ना करें देखो classes लेने का फायदा जबी है जब आप उसको बिना skip के 10 से 15 मिनिट अपना आप निकालें दिन के और आप classes को पूरा करें ठीक है तो हमने क्या किया हमने अभी go down का function enable किया है कि आपके पास three to four go down हो अलग-अलग ठीक है आपके पास अलग-अलग go down हो सकते हैं तो हमें क्या करना है अपने देखा होगा companies के अंदर में offices होते हैं branch offices होते हैं head office होते हैं तो यह क्या होता है यह जो है जो लोग inventory manage करते हैं वो इस बात को अच्छे दर जानते कि go down, sub go down, यह सब होता क्या है, ठीक है, तो फिलाल के लिए मैंने क्या करना है, आपने inventory के option पर आना क्योंकि आप inventory manage करना सीख रहे हैं, और inventory में आप देखोगे कि यहाँ पर एक नया option enable हो गया, इसको हम नाम देते, इसका नाम है go down, तो d दबा के go down को enable कर लेते हैं, ठीक है, तो यह सारी शीजे clear हो गई, अब यहाँ पर जैसे अगर यह single go down है, तो हमें single single ही बनाना है, multiple भी बना सकते हैं, single भी बना सकते हैं, multiple आप जब use करें, जब आपके पास बहुत bulk में काम है, आपको बहुत सारा काम एक साथ खतम करना है, तो आप multiple का option choose कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यही advice करूँगा कि आप single go down option का use करें, इसका एक reason है, single go down option में आपके पास बहुत सारे function आजाते हैं, अलग-अलग, लेकिन multiple go down option में नहीं आते, एक बार मैं आपको test करा रहता हूँ, single go down option में आपके पास 3-4 option है, एक option address का हम enable क कर सकते हैं, F12 दबाएंगे, F12 दबाने से go down का configuration on हो जाता है, यहां से आपने go down configuration on करते हुए, तीसरा option को yes करना है, address का, तो यहां पर यह कुछ इस तरह से खुल के आएगा, यह है single go down creation, ठीक है, आपको multiple दिखा देता हूँ, multiple पर हम जाते हैं, तो हमने all रखा, अब यहां सिंपल सा काम किया, यहां पर इसने क्या करना है, जैसे मानलो मैंने go down का नाम रखा Delhi, ठीक है, यह भजनपुरा रख देते हैं, ठीक है, भजनपुरा, ठीक है, तो अब यह क्या करेगा, अब यह direct पूछ लेगा, कि primary है, कि multi है, हम कोई address नी डाल सकते हैं, कुछ नी आड़ स है, क्योंकि हमें bulk में काम अभी नहीं करना है, अभी हम सीख रहे हैं, और जब सीख रहे हैं, तो कुईसी भी चीज को properly सीखना ज्यादा बेटर रहता है, ठीक है, तो मैंने यहां पर go down का नाम डाला, कि हमारा जो go down है, वो भजनपुरा में है, ठीक है, भजनपुरा में है, अब इसका option यह दो चीज़ा है, यह होता है, में लोकेशन की आपका main जो go down है, वो यही है, भजनपुरा वाला, या कोई और है, ठीक है, प्राइमरी का मतलब होता है, जब आप उसको कोई कैटिक्रेज नहीं कर रहे हैं, अब उसको प्राइमरी का मतलब होता है, जब उसको जो फिस है वह डैली के अंदर कहां प्अ तो तो मैं उसको डेंडर दंगा लेकिन बेडी जो है वो किसके इंडर आपको आई और वीडियो क्लास है वेश्टर्ब के जो सब्सक्राइब करो कि तस सेंड कर के जड़ एगी और कन killer हईब चीप करो के 10 से किंड आगे हो जाएगा तो यह क्लास इस तरह से चाहब काम करती है इसके अलावा डिसकेशन ग्रूप में आप लोगों ने अपना जो भी कोशन को आपको पूछना है तो आप पूछ सकते हैं ठीक है और आज के लास्ट में मैं आपसे कोशन पूछूंगा ठीक है औ और आप मुझे ध्यान दिलाइएगा अगर आपको वीडियो खतब होने के बाद भी अगर आपको कोई कोशन नहीं मिलता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कोशन आप पूछ सकते कि तरह आपने कोशन नहीं पूछा आपको कोशन पूछना था तो हो सकता है मैं डेली में आ जाएं तो Alt-C दबाकर कोई भी नया अगाउंट बनाने के लिए हाँ Alt-C दबाना होता है ठीक है Alt-C दबाकर हम यहाँ पे इसको डेली कर देते हैं ठीक है डेली डेली दम्रणकी हमने डाल दिया राजापुरी में हमने डाल दिया है वी थे की यहाँ दिया पर पर देली कियो क्यूकर यह प्रम्राइब बीक्ताइशन चहल लोकेशन जैसे, वह मैं भजन पुरा वाले के इसको करते डेली अगारे का हो कि हमारे पर कितने गोड़ाउन है और कहां कहां हैं तो आप लोग यहां डिस्प्ले में जाके इन गोडाउन पो चेक विफ है कि तुक्त एक है जिसमें भजन पूरा डैली सु है उत्तम में जाके अब आपके पास कुछ नए options खुल जाएंगे इनके बारे में देर देरे discuss करेंगे जैसे से class आगे बढ़ेगी ठीक है सबसे पहले हैं पर हम inventory में जाते हैं और inventory में जाने के बाद यह stock group है और stock transfer moment analysis कि in aards there is document analysis में होता है कि माल कहां से कहां तक जाएगा या आपने गोडाउं transfer किया है या on the cake कि राद या pixel किा को या अपना an salads किया कि माल तो यहां तक आप लोग को संज में आ रहा होगा कि क्या चीज है ठीक है इस टॉक आइटम में डेख सकते हैं आइटम क्या है हमारे पास क्या नहीं है स्टेटमेंट आफ अपास में यह समझने वाली हैं कभी वी जैसे आपको टोड़ा टाइम लगता है तो आप बैठे करो और उसको देखा करो कि हां सर यह सर ने ऐसे बताया तो यह किस तरह के से काम करेगा अभी मैं क्या कर रहा हूं अभी मैं वाउचर में जा रहा हूं और व पर्चिस ओडर के लिए क्या था आल के साथ अब के साथ आल के साथ आल के साथ एफ फॉर एक अड़ एफ फॉर ऑल्ट एफ टू करेंगे तो यह पीरेड चेंज का उप्शन आए जैसे मान वीजी आपने फिनेंशल एट चैंज करना है तो उसके लिए ऊप्शन आता है ठीक पार्टी नीम मैंने कुछ भी डाल देना है चोलो मैं डाल दिया गुपता एंसंस ठीक है तो मैंने यहां पर एक इनका लेजर माना लिए क्योंकि आप लोगों मालूम है कंप्यूटर फॉर्मेट हो रख रहे हैं तो गुपता एंसंस मैंने कर लिया इसको अब क्योंकि हम इसे पी ओ करके डालेंगे 2020-01 ठीक है पर्चेस लेजर में हमेशा पर्चेस अकाउंट आता है यह बात आपको नहीं बतानी पड़े यह अपने ध्यान रखना है और पर्चेस अकाउंट का अंदर हमेशा पर्चेस अकाउंट है शाबाश तो यह क्लियर हो गया अब हम क्या कीट में इसको रख देता हूँ पीसस क्योंकि पीसी गरी तरफी ऐन्लो में रख से खरीच सिय एक बेलीतना यह कहते है तो मstate पीस तो sing-ci काम नहीं सीख रहे हैं वह आने वाले तीन-चार क्लासे में हम सीखेंगे पहले एक उडाउन वाला समय मैंने सोचा कि आपको क्लियर करा दू तो यह पर्चेस और हो गया अब इसका हम बनाते हैं रिसिप नोट तो नोटिंग बनाने के लिए हमने ऑप्शन इनेबल करने थे ज थे एफ Ele android और F.11 करने के बाद यहाँ पे आपको उप्शन इनेबल करना है एक और यहाँ पै आपको ट्रेक्नि आप्शंस इनेबल करना पड़ेगा इन वाले options को yes करना है, yes किया और अब ही आपने alt f9 दबा के receipt note यानि कि अब आपको इसको चालान बना रहे हैं यानि कि आपको इसको confirm करना है order को कि हाँ यही order है और जैसा कि मैंने आपको class 19 में भी आपको बताया था कि reference number यानि receipt note number अलग अलग हो सकता है delivery number अलग होता है receipt number अलग होता है order का number अलग होता है तो यह अपने हिसाब से मैं तो इसको receipt note number के लिए आरेन कर रहा हूं ठीक है और बाकी जब भी आप किसी कंपनी में काम करेंगे तो आपको मालुम चल जाएगा कि हाँ उसमें क्या receipt note number है तो हमने कहा गुपता इंसंस वाला और यह कह रहे है कि भई इसका order है तो मैंने कहा order को ही तो confirm कराना है तो order select किया और select करने के बाद हमने इसको purchase अपने आप पूरी detail आ गई मैंने इसको accept करा दिया तो यह हो गया चालान यानि कि हमारे पास माल पहुंच चुका है receipt हो ठीक है अब हम इसका हमें बिल मिलता है ठीक है कभी भी धियान रखेगा अब अगर आप माल बाहर से मंगाते हैं तो बि फ्रो खेगा तो इसको मेरे हमने जो कि में यहां यहां पर पर आपने यादाश के लिए कि हा वह की का को यहां पर यह देखना यहां पटाइ तो यहां पर जादू देखनेंए हैं यह जैसी तो यहां पर यह मांग रहा है रिसिप नोट नमबर इसको पर चीज ऑडर नमबर इसको हमने एक्सेट किया यहां पर हमने इसको समझे लिया है हमने इसको एक्सेट कराते हूं ठीक है अब हमारे पास माल आ चुका है हमने भी पेमेंट नहीं करिए यह बात आपको ध्यान रखनी है ठीक है अब मैं आपको दिखा रहा हूं इसका मुवमेंट एनलैसिस कि किस तरह से हमारे पास हमने क्योंकि गोडाउन भजन पुरा लिया था तो हम देखते हैं कि को पड़ा है तो आप चैनल के अगाने क्या है इसे लिए मिलता है कि माल लो ऑगे कि अगर जो ओनर है विसनस का वह कहता है कि भाई मुझे बताओ कि भजन पुरा वाले गोडाउन में पड़ा हूआ है तो आप सीधा आप क्या करेंगे आप डिरेक्त यहां से डिस्प्ले मे पीस खरीदा तो सारी डीटेल आपके पास तो यह जो है गोड़ाउन वाला ओप्शन के इस तरीके से काम करता है अब अगर आपने यह दिखना है कि हमने कोई ओडर हमारा पेंडिंग तो नहीं है हमने जो ओडर दिया था तो यहां पर आउटस्टेंडिंग ओप्शन आपके पास आ जाता है ठीक है आउटस्टेंडिंग में मैंने आल ओर्डर किया तो हमारे पास कोई अभी ड्यू नहीं है देखो यहां पर साफ साफ लिखा हुआ रहे है ड्यू ओनली यानि कि जो अभी तक आया नहीं है ड्यू है और क्योंकि हमने तो माल भी ले लिया और उसका प यहां पर परचेश बिल Pending option आपके पास होता है यहां पर देखो यहां फर बिल यहां फिल buyers बिल से प्रिकांडे वी इंगे बेरा बिल देखनी में है कि इस बाद करने कि ब्रीकों अब एप हैंट फैपशे ुमक्रेंट च आपके आप नहीं करनी लोग तो अब हमने काया कि बीए हमें प्रेमेंट करनी है तो हमने क्या करना है हमने आप प्रेमेंट आप्षिन पर जाना है यानिकी एफ five ठीक है तो एफ five option के लिए मैं डारेक्ट यहां जा रहा हूं क्योंकि मैं पर दूसरे शॉट कर से तो मैंने five किया अम आपको एक लाग पिछ तो पुराना बिल आ गया अपना यह इस तरीके से और यह एक लाग पचीस जा रुपए बच गए अब मैं आपको दिखाता हूं कि अगर हमें देखना है कि हमारे पास कितना किसका प्रेंडिंग है तो हम ऐसे दिख सकते हैं तो यहां पर दिखा देगा कि भई एक कि 1. rudald तो यह इस तरीके से आपका यहां तक हा गया ओगा का कल तो यह तरीक वो सब्सक्राइब करो को सब्सक्राइब अब मैं बने आपको सब्सक्राइन के वmistantoor मेरा सवाल जो है वो आपको उसका अंसर आपको ग्रुप के अंदर में देना है ठीक है तो मेरा सवाल यह है कि मैंने गोडाउन का ओप्षिन कैसे इनेबल किया था ठीक है उसके स्टेप्स आपको मुझे बताने हैं पर्सनल मैसेज में ठीक है जिनके मैसेज आएंगे मेरे पास पर्सनली उन्हीं के अटैनल्स मांक होगी ठीक है ओके आप तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिए हैव नाइस टा झाल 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 झाल